नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अजय। मेरे YouTube channel doctor Ajay Kumar में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे osteoarthritis के बारे में। इस वीडियो के माध्यम से इसके कारण पर बात करूंगा, इसके लक्षण पर बात करूंगा और होम्योपैथ में इसके लिए क्या बेहतरीन दवाइयां हो सकती है उसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें। वीडियो के नीचे में एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, उसे जरूर दबा दें, जिससे यह फायदा होगा कि मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि ये osteoarthritis है क्या। osteoarthritis जो टर्म होता है इसका मतलब क्या है। दोस्तों ओस्टियो का मतलब होता है बोन, अर्थ मीन्स क्या होता है जॉइंट, और आइटिस का मतलब होता है इंफ्लामेशन। ये पूरा osteoarthritis है। अब दोस्तों ये देखने के लिए किन में ज़्यादा मिलता है? जो ओवरवेट हैं, जिनकी दैनिक जीवन की जो एक्टिविटी है, बार बार किसी ज्वाइंट का यूज बार बार वो जब करते हैं, एथलेटिक्स पर्सन भी हो सकते हैं, किसी तरह का अगर ज्वाइंट में किसी तरह का मैकेनिकल इंजरी हो गया है या फिर इंजरी है या फिर फ्रैक्चर अगर हो गया है, तो ऐसे जो लोग हैं या जो इस तरह के जो सफरर हैं उनमें ये देखने के लिए ज़्यादा मिलता है। अब दोस्तों पेशेंट कंप्लेन क्या करते हैं, किस तरह के लक्षण देखने के लिए मिलते हैं। अगर लक्षण की बात की जाए तो कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जो कि कहते हैं कि जब मैं रेस्ट में रहता हूँ काफ़ी मुझे दर्द होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि कहते हैं कि जैसे जैसे मैं चलना चालू करता हूँ मुझे दर्द ज़्यादा होता है। कुछ लोग ऐसा कंप्लेन करते हैं कि मैं रेस्ट में हूँ और जब उठने का कोशिश करता हूँ तो काफ़ी दर्द होता है, जब मैं उठ जाता हूँ और चलने लगता हूँ तो दर्द कम हो जाते हैं। और क्या देखने के लिए मिलता है, जो नी जो जॉइंट है हमारा बॉडी का जो सबसे बड़ा जो जॉइंट होता है दोस्तों, जैसे कि नी जॉइंट हो गए, हिप जॉइंट हो गए, एंकल जॉइंट हो गए, जो बड़े जॉइंट होते हैं जिस पर बार बार मूवमेंट होता है और बार बार मैकेनिकल इंजरी होता है, तो दोस्तों वहाँ पर ये होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो नी जॉइंट जो होता है उसके बारे में हम लोग यहाँ भी बात करेंगे। तो दोस्तों जब आप देखते हैं कि नी का जो जॉइंट है उसमें क्या होता है कि जब अगर लगता है कि पेशेंट osteoarthritis से सफ़र कर रहा है तो उसके अंदर देखने के लिए क्या मिलता है, जॉइंट में क्रिप्टस सॉन्ग आने लगते हैं। क्रिप्टस सॉन्ग आने का कारण क्या होता है, दोनों जॉइंट के बीच में जो कार्टिलेज होता है आपस में क्या होता है कि फ्रिक्शन होने लगते हैं, वहां पर क्रिप्टस सॉन्ग आता है। कभी कभी क्या होता है कुट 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 साउंड आते हैं, खटखटा जैसे लगता है कोई चीज फूट रहा है। वहां क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड के जॉइंट के बीच में बबल्स आ जाते हैं और वो क्या होते हैं कि फूटते हैं, फंस करके जब जॉइंट को आप मोड़ते हैं फिर जब सीधा आप करने की कोशिश करते हैं तो वो कार्बन डाइऑक्साइड के जो बबल्स होते हैं वो फूटते हैं तो उसके अंदर आवाज आते हैं।
ज्वाइंट स्वेल कर जाता है। रेंज ऑफ मोशन क्या होता है, ज्वाइंट का जितना मुड़ना चाहिए, जोड़ जितना काम करना चाहिए, वो क्या होता है कि लिमिट दायरे में हो जाता है। जो नॉर्मल वैल्यू होते हैं उससे वो कम हो जाते हैं। घुटने को जब दबाया जाता है चारों तरफ से तो किसी किसी पॉइंट पे क्या होता है, काफ़ी शार्प पेन होता है, यानी टेंडरनेस बढ़ जाता है। कलर भी चेंज हो जाता है, कभी कभी थोड़ा सा पिंक कलर हो जाएगा देखने के लिए। इसके साथ साथ दोस्तों अगर पेशेंट इजी वे में चाहता है कि हम मूवमेंट कर लें इधर उधर, तो उसका मूवमेंट भी इजी वे में नहीं हो पाता है। ये सब चीज़ें देखने के लिए मिलते हैं osteoarthritis वाले में। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि होम्योपैथ में इसके लिए क्या बेहतरीन दवाइयाँ हो सकती है। तो होम्योपैथ में जो दवाइयाँ होती है वो दोस्तों कैरेक्टर के हिसाब से होती है, जिस तरह का कैरेक्टर है उसके हिसाब से मेडिसिन होती है। तो जो मैं इसमें जो बेहतरीन जो दवाइयाँ हैं उसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों जो सबसे पहले और इम्पोर्टेंट जो इसकी मेडिसिन है Rhus tox. Rhus tox में देखने के लिए क्या मिलता है, आप रेस्ट में हैं, आपको दर्द होगा, अकड़ा हुआ पैर लगेगा, जैसे कोई चीज से फंसा हुआ है। दोस्तों ऐसे कंडीशन में आपको Rhus tox के बारे में सोचना है। जब आप मूवमेंट करेंगे पेन आपका धीरे धीरे कम हो जाएगा, आपको Rhus tox के बारे में सोचना है। 30 पावर में लेकर के आनी है, 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम। दूसरी जो बेहतरीन मेडिसिन है Bryonia. Bryonia में देखने के लिए क्या मिलता है दोस्तों, उसमें देखने के लिए ये मिलता है कि जब आप मूवमेंट करते हैं तब आपका पेन क्या होता है, बढ़ता चला जाता है। मूवमेंट करने से पेन आपका बढ़ता चला जाता है, रेस्ट में है पेन कम रहता है। दोस्तों ऐसे कंडीशन में आपको Bryonia के बारे में सोचना है। थोड़ा स्वेलिंग भी रहता है, पानी की प्यास बढ़ जाती है, ऐसे कंडीशन में दोस्तों आपको Bryonia के बारे में सोचना है। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम। तीसरी बेहतरीन मेडिसिन causticum. Causticum में देखने के लिए क्या मिलता है, जैसे लगता है कि नी चारों तरफ से कोई चीज से बंधा हुआ है, टाइट किसी कपड़े से बांध दिया गया है, फ्लेक्सिबिलिटी रिड्यूस कर जाती है, फ्री मूवमेंट नहीं होता है, दर्द बना रहता है, ज्यादातर दाहिने पैर में देखने के लिए मिलता है। दोस्तों ऐसे कंडीशन में आपको causticum के बारे में सोचना है। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम, 30 पावर में लेकर के आनी है। चौथी बेहतरीन मेडिसिन kali carb. इसमें जो दर्द होता है वो हिप से नी की ओर जाता है, हिप से नी की ओर जाता है, नी से ऊपर की ओर लगता है, महसूस होता है, ज्वाइंट बंधा बंधा महसूस होता है, क्रिप्टो सॉन्ग बनी रहती है। दोस्तों ऐसे कंडीशन में आपको kali carb के बारे में सोचना है। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम, 30 पावर में लेकर के आनी है। और पांचवी जो सबसे बेहतरीन मेडिसिन है kali iode. Kali iode में क्या होता है, ज्वाइंट स्टिफ हो जाता है, ज्वाइंट का रेंज रिड्यूस कर जाता है, ज्वाइंट के चारों तरफ लगता है कोई चीज टाइट बंधा हुआ है, क्रिप्टा सॉन्ग आता है, नोड का फॉर्मेशन हो जाता है, ओस्टियोफाइट का फॉर्मेशन हो जाता है, जॉइंट के जो कार्टिलेज होते हैं वो डैमेज होने लगते हैं। दोस्तों ऐसे कंडीशन में आपको kali iode के बारे में सोचना है। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम। तो दोस्तों अपने कंडीशन के हिसाब से मेडिसिन लेनी है, सभी मेडिसिन नहीं लेनी है। अब दोस्तों हम लोग एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बात करेंगे, जब आप अपने हिसाब से, मतलब अपने कैरेक्टर के हिसाब से, जब आप अपने कैरेक्टर के हिसाब से जब मेडिसिन का सिलेक्शन करते हैं कि ये मेडिसिन मुझे लेनी चाहिए, उसके साथ साथ दोस्तों आपको एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन जो है वो लेना है, यानी कि पेटेंट मेडिसिन के बारे में आपको बताने वाला हूँ, उसे लेना है। दोस्तों नेट केयर कंपनी की उसका मैं पिक्चर आपको यहाँ लगा रहा हूँ। ऑस्ट्रियो केयर आप देख सकते हैं, ऑस्ट्रियो केयर। अब दोस्तों इस मेडिसिन को कैसे लेना है, जब आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए, तो दोस्तों ऐसे कंडीशन में आपको इस मेडिसिन को लेकर के आनी है। इसके अंदर 3 बोतल हैं, एक खाली बोतल रहती है, दो, एक में ए और दूसरे में बी लिखी रहती है। ए वाले में इसके अंदर मिला हुआ क्या है, अर्निका, रूटा, डलकामारा, और बी वाले में मिला हुआ है रस्टक्स, एक्टिया रेसिमोसा, फॉर्मिका रूफा। अब दोस्तों ये दोनों दवाइयों में से, यानी ए और बी में से दोनों को क्या करना है, खाली बोतल में मिला देना है। जब भी आपको लेना है थोड़ा सा स्ट्रोक लगा लेना है, 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर, 20 बूंद शाम। अपने कंडीशन के हिसाब से अगर आपको ज़्यादा दर्द है तो आप 4 बार भी ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि दर्द मेरा आराम हो रहा है तो आप इसे 2 बार लेना है, लेकिन शुरू वाले कंडीशन में आपको 3 बार लेने ही लेनी है। तो दोस्तों कंडीशन के हिसाब से अगर आप मेडिसिन का सिलेक्शन करते हैं और साथ साथ ये जो मैंने मेडिसिन अभी आपको जो दिखलाया ऑस्ट्रियो केयर, इसको अगर आप लेते हैं तो मैं समझता हूं कि आपके घुटने के दर्द, आपके हिप जॉइंट, आपके नी जॉइंट के जो पेन होते हैं वो काफ़ी कम हो जाता है। इसके साथ साथ दोस्तों बहुत सारे मरीजों में देखने के लिए क्या मिलता है, डिफॉर्मिटी डेवलप कर जाती है, या तो घुटने अंदर की ओर नोखनी का प्रॉब्लम हो जाता है, या फिर बोलेग डिफॉर्मिटी हो जाती है, या फिर हाइपर एक्सटेंशन में चले जाते हैं। तो दोस्तों ऐसे कंडीशन में कोशिश करना है कि थोड़ी एक्सरसाइज जरूर करनी है, दवाइयाँ तो लेनी है, दवाइयों के साथ साथ एक्सरसाइज जरूर करनी है। और क्या नहीं करना है दोस्तों, कोशिश करना है पालथी नहीं मारने का कोशिश करना है, ज़्यादा सीढ़ी चढ़ने उतरने का काम नहीं करना है, नी को प्रॉपर सपोर्ट देना है नी कैप से।
इसके साथ साथ पूजा पाठ जब भी करना है, मचिया, टूल, कुर्सी, पलंग का इस्तेमाल करना है, लैट्रिन बाथरूम में कमोड का इस्तेमाल करना है। ये दवाइयों के साथ साथ जब आप प्रिकॉशन करते हैं और मैनेजमेंट जो मैंने बताया नी कैप का इस्तेमाल करते हैं, तो मैं समझता हूं कि आपके घुटने काफ़ी मजबूत हो जाते हैं और आप अपने प्रॉब्लम से बहुत जल्द छुटकारा पा जाते हैं। तो दोस्तों, मैंने अभी जो osteoarthritis के ऊपर में जो बताया कि ऐसा अगर आप करते हैं, इस तरह की मेडिसिन लेते हैं तो आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ दोस्तों, ये जो मैंने जो वीडियो बनाया है ये आपकी जानकारी के लिए है। अगर आपको इस तरह का प्रॉब्लम अगर होता है तो कोशिश करें कि नज़दीकी डॉक्टर से सलाह जरूर लें। इसी के साथ में जय हिंद, जय भारत।